नमस्कार दोस्तों, मैं कुमार आशीष स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel Jh Gk study channel पर। तो दोस्तों आज मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं इतिहास के कुल 30 प्रश्नों को, जो दोस्तों किसी न किसी गवर्नमेंट एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है और सारे के सारे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ठीक है, तो आइए दोस्तों हम लोग देर न करते हुए देखते हैं पहला प्रश्न से। दोस्तों पहला प्रश्न है आपके सामने, भारत में खोजा गया सबसे पहला शहर कौन सा था? दोस्तों ये प्रश्न SSC 2003 में पूछा गया है और सारे सवाल दोस्तों जितने भी सवाल लेकर आए हैं सारे सवाल पूछा गया है। ठीक है, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसलिए एक एक वीडियो एक एक प्रश्न को ध्यान से देखिएगा। तो दोस्तों पहला सवाल क्या है कि भारत में खोजा गया सबसे पहला शहर कौन सा था? तो दोस्तों आपका उत्तर हो जाएगा हड़प्पा। ठीक है, क्या होगा? हड़प्पा। हड़प्पा जो है दोस्तों वो भारत में खोजा गया सबसे पहला शहर था। ठीक है, और ये दोस्तों SSC 2003 में पूछा गया प्रश्न है, कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? ये प्रश्न भी दोस्तों RRB 2003 में पूछा गया है। हमने कहा ना दोस्तों कि जितने भी प्रश्न लेकर आए हैं सारे के सारे सवाल किसी न किसी एग्जाम में पूछा गया है। तो दोस्तों मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी सिंध में। ठीक है, ऑप्शन बी आपका जो है इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। दोस्तों अगर आप उत्तर जानते हैं तो आप कमेंट करके अपना उत्तर जरूर भेज दीजिएगा। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता के घर किससे बनाए जाते थे? इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, SSC 2001, RRB 2004 और भी दोस्तों कितने एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। ठीक है, तो दोस्तों सिंधु सभ्यता के घर जो है किससे बनाए जाते थे? तो ईंट से। ठीक है, ईंट से दोस्तों सिंधु सभ्यता के घर बनाए जाते थे। ऑप्शन ए जो है इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान भारत में स्थित है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इसलिए आप एक एक प्रश्न को ध्यान से देखिएगा। तो दोस्तों सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान है जो कि दोस्तों भारत में स्थित है? तो उत्तर होगा लोथल। ठीक है, लोथल जो है दोस्तों सिंधु सभ्यता का ये स्थान है जो भारत में स्थित था। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, नेक्स्ट प्रश्न है आपका, पुराणों की संख्या कितनी है? यह प्रश्न भी दोस्तों काफी बार पूछा गया है। पुराणों की संख्या कितनी है? आसान सवाल है दोस्तों, 18। ठीक है, पुराणों की संख्या कितनी है? 18। ऑप्शन ए जो है इस प्रश्न का उत्तर होगा। दोस्तों अगर आप उत्तर जानते हैं तो कमेंट में जरूर भेज दीजिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत में सिक्कों का प्रचलन कब हुआ? तो दोस्तों भारत में पहली बार सिक्कों का प्रचलन कब हुआ? तो 600 ईसा पूर्व में हुआ था। कब हुआ था? 600 ईसा पूर्व में। ऑप्शन सी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? ये सवाल काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। RRB 2003, 2004, जेपीएससी ने पूछा है दोस्तों, BPSC ने भी पूछा गया है, तो समझ सकते हैं और भी बहुत सारे एग्जाम में पूछा हुआ ये प्रश्न है। ठीक है, क्या सवाल है दोस्तों कि गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आपका उत्तर हो जाएगा सारनाथ। क्या होगा? सारनाथ। ठीक है, ऑप्शन सी इस प्रश्न का उत्तर होगा।
नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है आपका, मेगास्थनीज की पुस्तक का नाम क्या है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, BPSC 2005, 2015, एमपीपीसीएस 2015 में भी पूछा गया प्रश्न है कि मेगास्थनीज की पुस्तक का नाम क्या है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी इंडिका। क्या होगा उत्तर दोस्तों? इंडिका। ठीक है, ऑप्शन डी इस प्रश्न का उत्तर होगा। दोस्तों अगर आप सभी को प्रश्न प्रश्न अच्छा लग रहा है तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, बंगाल का विभाजन किस वर्ष हुआ था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, बंगाल का विभाजन किस वर्ष हुआ था? तो 1905 ईस्वी में। कब हुआ था दोस्तों? 1905 ईस्वी में। ऑप्शन डी इस प्रश्न का उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट प्रश्न है आपका, भारत संयुक्त राष्ट्र का सदस्य कब बना था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भारत संयुक्त राष्ट्र का सदस्य कब बना था? तो 1945 में। ठीक है, ऑप्शन डी 1945 में जो है भारत दोस्तों वो संयुक्त राष्ट्र का जो है सदस्य बना था। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, हिरोशिमा दिवस कब मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न दोस्तों, काफी बार पूछा गया है। हिरोशिमा दिवस कब मनाया जाता है? तो आपका उत्तर होगा 6 अगस्त। ठीक है, 6 अगस्त को दोस्तों हिरोशिमा दिवस मनाया, हिरोशिमा दिवस जो है वो मनाया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, जर्मनी के ईसाई मिशनरी किस वर्ष रांची पहुंचे थे? इंपॉर्टेंट प्रश्न दोस्तों, रांची कहाँ है दोस्तों? तो ये झारखंड में है, झारखंड की राजधानी है रांची। ठीक है, जर्मनी के ईसाई मिशनरी किस वर्ष रांची पहुंचे थे? तो आपका उत्तर होगा 1845। कब? 1845। ठीक है, ऑप्शन सी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। फटाफट से दोस्तों हम लोग 30 प्रश्नों को का, जो कवर करेंगे और सारे सवाल दोस्तों काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय आज़ादी के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? जब दोस्तों हमारा भारत देश आज़ाद हुआ था उस समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो आपका उत्तर होगा क्लीमेंट एटली। कौन है? क्लीमेंट एटली। ठीक है, ऑप्शन सी इस प्रश्न का उत्तर होगा। अगला प्रश्न है आपका, दुनिया की सबसे पुरानी सभ्यता कौन सी मानी जाती है? दुनिया की सबसे पुरानी सभ्यता दोस्तों कौन सी मानी जाती है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो आपका उत्तर होगा क्या होगा दोस्तों? आपका उत्तर ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, मेसोपोटामिया सभ्यता जो है दोस्तों वो दुनिया की सबसे पुरानी सभ्यता मानी जाती है। कौन सी? मेसोपोटामिया सभ्यता। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसे नील का उपहार कहा जाता है? कई बार पूछा गया प्रश्न है दोस्तों, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। निम्नलिखित में से किसे नील का उपहार कहा जाता है? तो मिस्र को। ठीक है, मिस्र को दोस्तों नील का उपहार कहा जाता है। ऑप्शन डी इस प्रश्न का उत्तर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, आधुनिक चिकित्सा के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आधुनिक चिकित्सा के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? तो हिपोक्रेटस। ठीक है, हिपोक्रेटस आपका जो है सी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, अगला प्रश्न है दोस्तों, वास्को डी वास्को डी गामा किस वर्ष भारत पहुंचा था? वास्को डी गामा किस वर्ष भारत में पहुंचा? ठीक है, तो अब आपका उत्तर क्या होगा दोस्तों? चौदह सौ अंठानवे। कब? चौदह सौ अंठानवे में दोस्तों वास्को डी गामा जो है वो भारत आया था। दोस्तों वीडियो को लाइक आप लोग जरूर कर दीजिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, विश्व युद्ध दूसरा कब शुरू हुआ था? दोस्तों इसका मतलब, सवाल का मतलब है कि दूसरा विश्व युद्ध जो हुआ था वो कब हुआ था?
कब शुरू हुआ था? तो दूसरा विश्व युद्ध कब शुरू हुआ शुरू हुआ था? तो उन्नीस सौ उनचालीस में। कब हुआ था दोस्तों? उन्नीस सौ उनचालीस में, ठीक है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, रक्त और लोहे के आदमी के रूप में किसे जाना जाता है? रक्त और लोहे के आदमी के रूप में किसे जाना जाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो आपका उत्तर होगा दोस्तों बिस्मार्क। कौन? बिस्मार्क को दोस्तों रक्त और लोहे के आदमी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, नेक्स्ट प्रश्न है, किसने कहा कि मनुष्य एक राजनीतिक पशु है? किसने कहा कि मनुष्य क्या है? एक राजनीतिक पशु है। तो आपका उत्तर हो जाएगा दोस्तों आप ऑप्शन ए अरस्तु, ठीक है। मनुष्य एक राजनीतिक पशु है, अरस्तु ने कहा था। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है दोस्तों आपका, प्रथम रोमन सम्राट का नाम क्या है? प्रथम रोमन सम्राट जो था वो कौन था? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी ऑगस्टस। कौन है? ऑगस्टस, ठीक है। ऑप्शन बी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न है, इतिहास के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? वीवीआई प्रश्न दोस्तों, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। इतिहास के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? तो आपका उत्तर क्या होगा? ऑप्शन सी हेरोडोटस को, ठीक है। इतिहास का पिता किसे कहा जाता है? हेरोडोटस को। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, एडोल्फ हिटलर की आत्मकथा का नाम क्या है? एडोल्फ हिटलर की आत्मकथा का नाम क्या है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो आपका उत्तर होगा मीन कॉम्प। क्या होगा? मीन कॉम्प। एडोल्फ हिटलर की जो आत्मकथा है दोस्तों वो मीन कॉम्प है, ठीक है। ऑप्शन बी जो है इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस वर्ष अमेरिका को स्वतंत्रता मिली? किस वर्ष अमेरिका को, अमेरिका देश जो है दोस्तों उसको स्वतंत्रता मिली, किस वर्ष मिली थी स्वतंत्रता? तो 1776 को। कब दोस्तों? 1776 को, ठीक है। ऑप्शन बी इस प्रश्न का उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न दोस्तों, प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ अवस्थित है? प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ अवस्थित है? ये दोस्तों यूपीएससी 2009 में पूछा गया है, यूपीएससी में पूछा गया दोस्तों, समझ सकते हैं कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो दोस्तों प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ पर अवस्थित है? तो आपका उत्तर हो जाएगा हम्पी, ठीक है, हम्पी। ऑप्शन सी जो है इस प्रश्न का उत्तर है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो हुआ था दोस्तों 1526 में, ठीक है। और पानीपत का अगर दोस्तों दूसरा युद्ध पूछा जाए तो 1556 में हुआ था, ठीक है। सॉरी दोस्तों, पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 और दूसरा 1556, और तीसरा युद्ध पूछा जाए तो 1761 में, ठीक है। ऑप्शन सॉरी मतलब 1761 में तीसरा युद्ध और 1556 में दूसरा युद्ध, और जो पहला युद्ध हुआ था वो 1526 में। तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, पानीपत की दूसरी लड़ाई 5 नवंबर 1556 निम्नलिखित में से किसके बीच हुई थी? यानी कि दोस्तों देखिए हमने पहले बताया कि दूसरा युद्ध कब हुआ था 1556 में। तो दोस्तों ये पूछा गया कि किसके बीच हुई थी, और ये दोस्तों SSC 2002 में पूछा गया है, ठीक है। तो किसके किसके बीच हुआ था दोस्तों? अकबर और हेमू के बीच जो दोस्तों पानीपत का दूसरा लड़ाई हुआ था। किसके किसके बीच? अकबर और हेमू के बीच, ठीक है। ऑप्शन ए इस प्रश्न का उत्तर होगा।
अगला प्रश्न है दोस्तों, वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला था? RRB 2003 में पूछा है दोस्तों, काफ़ी बार पूछा गया है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर दर्शाया गया है केवल एक बार, ठीक है। तो वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला था? तो आपका उत्तर हो जाएगा पुर्तगाल का। कहाँ का? पुर्तगाल का, ठीक है। ऑप्शन ए जो है इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रसिद्ध चेतक घोड़ा किससे संबंधित है? यहाँ पर होगा दोस्तों किससे, ठीक है, यहाँ पर किससे होगा, यहाँ पर से होगा एक। तो प्रसिद्ध चेतक घोड़ा किससे संबंध है? तो RRB 2003 में यह भी पूछा गया है। तो आपका उत्तर होगा राणा प्रताप, ठीक है, राणा प्रताप से संबंधित है। प्रसिद्ध जो चेतक घोड़ा था दोस्तों वो किसका था? राणा प्रताप का, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है? ये भी दोस्तों यूपीपीसीएस 1999 में पूछा गया और दोस्तों काफ़ी बार पूछा गया होगा बीच में, लेकिन दोस्तों यहाँ पर दर्शाया नहीं गया है। निम्नलिखित में से कौन सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है? तो आपका उत्तर होगा वीणा, ठीक है। ऑप्शन डी जो है सबसे प्राचीनतम वाद्य यंत्र है दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों आप सभी को यह वीडियो कैसी लगी आप लोग कमेंट करके दोस्तों जरूर बताइएगा, और कितना उत्तर सही मार सके हैं वो भी दोस्तों कमेंट में जरूर बताइएगा, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप सभी को यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आप सभी से फिर एक अगली वीडियो में।